नमस्कार विद्यार्थियों, बीए प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य के प्रथम पेपर की पांचवी यूनिट काव्यांग परिचय हम पढ़ रहे थे और काव्यांग परिचय के अंतर्गत काव्य दोषों की हमने चर्चा की और हमने जाना कि काव्य सौंदर्य और रसात्मकता में बाधा उत्पन्न करने वाले तत्वों को काव्य दोष कहा जाता है। आचार्य मम्मट ने अपने काव्य ग्रंथ तददोषो, जो उनका काव्य ग्रंथ है काव्य प्रकाश, उसमें उन्होंने तददोषो शब्दार्थो सगुणोलंकृति पुनः क्वापि कहकर काव्य के अदोष अर्थात उसके दोष रहित होने की बात कही है। काव्य शास्त्र में काव्य सौंदर्य और काव्य रस के अपकर्षक दोष कहे जाते हैं, जिनसे काव्य निंदित और हेयता से ग्रस्त हो जाता है। काव्य दोषों के बारे में हमने पढ़ा, हमने श्रुति कटुत्व दोष, अक्रमत्व, दुष्क्रमत्व, क्लिष्टत्व आदि हमने दोषों की चर्चा की, उनको समझा। अब हमारा अगला काव्य दोष है ग्रामत्व दोष। शास्त्रीय शब्दावली में इसे पामर्जन प्रसिद्ध अर्थ की वाचकता कहते हैं। यह दोष काव्य में वहाँ होता है जहाँ चतुर व्यक्तियों की भाषा का प्रयोग न करके गंवारू अर्थात ग्राम्य भाषा का प्रयोग किया जाता है। दूसरे शब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि जब काव्य में ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है जो गंवारू बोलचाल में प्रयुक्त होते हैं, सार्वजनिक नहीं होते हैं, तो वहाँ पर ग्रामत्व दोष होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम समझें, करिया फरिया पहिरे कुर्ता लाल, गुजरी गोड़ सु गुजरी चमकी चाल। यहाँ करिया फरिया का अर्थ काला लहंगा, गुजरी का अर्थ पैर का एक आभूषण, गौड़ का अर्थ पैर और गुजरी का अर्थ ग्वालिन है। नवग्रामीण प्रयोग है, अतः यहाँ ग्रामत्व दोष है।
अगला उदाहरण, जयो षटपद धाय कई करी निज कृपा विशेष, लियो काज बनाए के देमो यह संदेश, सिदोसी लोटियो। यहाँ सिदोसी का अर्थ होता है शीघ्र। शब्द ब्रजमंडल में बोलचाल का शब्द है, फिर भी साहित्यिक ब्रज भाषा में अंगीकृत नहीं है और इसीलिए यहाँ ग्रामत्व दोष आ गया। अगला उदाहरण, धनु है यह गोरमदाइन नहीं। गोरमदाइन इंद्रधनुष को कहते हैं कि केवल बुंदेलखंड के कुछ भाग में बोला जाता है, अतः यहाँ पर बोलचाल का शब्द होने के कारण यहाँ ग्रामत्व दोष आ गया है। बहुत सारे उदाहरण हैं, भोजन बनावे नीको न लागे, पाव भर दाल में सबा पाल नुनवा, कबीर की पंक्तियां हैं ये। या रहीम की कहें, टूटी खाट घर टपकत टटियो टूटी, पिए के बहा उस सबा सुख के लूटी। अब हमारा अगला दोष आता है च्युत संस्कृति। इसे च्युत संस्कार, असाधु और भाषा शुद्ध भी कहा जाता है। व्याकरण के नियमों के विरुद्ध जब शब्द का प्रयोग हो तो वहां पर च्युत संस्कृति दोष होता है। अर्थात जहां लिंग, वचन, कारक, संधि, प्रत्यय आदि व्याकरण सम्मत न हो, वहां काव्य इस दोष से युक्त माना जाता है। जैसे लावण्य और सौंदर्य, जैसे भाववाचक संज्ञा शब्दों में ता प्रत्यय लगाकर कुछ कवि लावण्यता और सौंदर्यता का प्रयोग करते हैं, ये गलत है। उदाहरण के लिए समझो, फूलों की लावण्यता देती है आनंद, मधुप मस्त हो कुंज में गाते छवि के छंद। यह लावण्यता शब्द व्याकरण के नियमों के विरुद्ध होने से अशुद्ध है। या फिर मर्म वचन जब सीता बोला, यह स्त्रीलिंग वाचक सीता के साथ पुल्लिंग क्रिया बोला के प्रयोग की अनुमति व्याकरण नहीं दे सकता। इस प्रकार यहाँ पर च्युत संस्कृति दोष है जो व्याकरण के नियमों के विरुद्ध हो।
अब हम ग्रामत्व और अश्लीलत्व दोष में अंतर करते हैं। ग्रामत्व दोष क्या हुआ कि काव्य में ग्रामत्व दोष वहाँ होता है जहाँ शिष्ट समाज में प्रयुक्त होने योग्य शब्द का प्रयोग न करके गंवारू शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे मूड पे मुकुट धरे सोहत है गोपाल, यह मूड शब्द गंवारू है, इसीलिए यहाँ ग्रामत्व दोष है। और अश्लीलत्व दोष वहाँ माना जाता है जहाँ विड़य यानी लज्जा या अमंगलवाचक शब्द का प्रयोग किया जाता है। रावण के दरबार में स्थित अंगद का पाद, यह पाद शब्द जुगुप्सा व्यंजक है। पाद का अर्थ पैर तथा अपान वायु। इस प्रकार ग्रामत्व और अश्लीलत्व दोनों दोषों में यह अंतर है कि ग्रामत्व दोष तो गंवारू शब्द के प्रयोग के कारण माना जाता है, जबकि अश्लीलत्व दोष लज्जा, घृणा आदि जागृत करने वाले शब्दों के प्रयोग के कारण माना जाता है। प्रथम उदाहरण में मूड गंवारू शब्द है और दूसरे उदाहरण में पाद जुगुप्सा मूलक शब्द है। अगला हमारा जो दोष है वो ग्रामत्व और अप्रतित्व, इन दोनों में अगर हम अंतर करें तो देखिए ग्रामत्व दोष का तो हमने बता दिया, जहाँ शिष्ट समाज द्वारा प्रयुक्त होने योग्य शब्द का प्रयोग न करके गंवारू शब्द का प्रयोग किया जाता है, असंस्कृति सूचक शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे पड़े झटोले पई रहे, नींद न आई राती, मूड पे मुकुट धरे सोहत है गोपाल। यहाँ झटोले, मूड ये शब्द गंवारू हैं, अतः यहाँ ग्रामत्व दोष है, ये हम अभी आपको पहले भी बता चुके थे। और अप्रतित्व दोष वहाँ माना जाता है जहाँ काव्य में सामान्य व्यवहार में प्रचलित शब्द की अपेक्षा अप्रचलित पारिभाषिक शब्द का प्रयोग किया जाता है, अथवा ऐसे शब्द का प्रयोग किया जाता है जो केवल किसी शास्त्र विशेष में ही प्रयुक्त होता है। जैसे हियतल बसी दुख देते हैं ये तेरे अनुभाव, यह अनुभाव का चेष्टाएँ, परंतु इस अर्थ में अनुभाव शब्द अलंकार शास्त्र में ही अधिक प्रचलित है, सामान्य जन अनुभाव का अर्थ नहीं समझ पाएँगे। तो ग्रामत्व और अप्रतित्व दोषों में अंतर यह है कि ग्रामत्व दोष तो कविता में गंवारू शब्दों के प्रयोग के कारण, जबकि अप्रतित्व दोष ऐसे शब्दों के प्रयोग में माना जाता है जिसका प्रयोग सामान्यतः कविता में न करके शास्त्रों में होता है।
ऐसे शब्दों से रस के आस्वादन में उसी प्रकार बाधा आती है, जिस प्रकार भोजन करते समय कंकरी आ जाने पर भोजन के आनंद में बाधा आ जाती है। अब दुष्क्रमत्व और क्लिष्टत्व दोष में अंतर। जहाँ लोक या शास्त्र में प्रसिद्ध क्रम के विरुद्ध वर्णन होता है, वहाँ तो दुष्क्रमत्व हो गया। जैसे मारुत नंदन मारुत को मन को खगराज को वेग लजायो। मन का वेग खगराज के वेग से भी अधिक होता है, परंतु यहाँ खगराज के वेग की चर्चा मन के वेग के बाद हुई है। यह मन के वेग की चर्चा करके उससे कम वेग वाले खगराज के वेग की चर्चा की गई है। अतः इस वर्णन में दुष्क्रमत्व दोष विद्वान है। क्लिष्टत्व दोष वहाँ माना जाता है जहाँ ऐसे पद का प्रयोग किया जाए जिससे अर्थ की प्रतीति में बाधा हो, कठिनता से समझ आए, काव्य आनंद में बाधा उत्पन्न हो जाए। जैसे वेद नखत ग्रह जोरी अर्ध करी को बरजे हम खात। चार वेद सत्ताईस नक्षत्र और नवग्रह, इन सबको योग चालीस, इनका आधा बीस यानी विष हम खाती हैं। इस प्रकार दुष्क्रमत्व दोष में तो लोक या शास्त्र में प्रसिद्ध क्रम बदल दिया जाता है और क्लिष्टत्व दोष में शब्दों का परिक्रम पूर्वक प्रयोग किया जाता है, अर्थात जिसका अर्थ लगाने में बड़ी कठिनाई होती है, ये क्लिष्टत्व दोष है। अक्रमत्व और दुष्क्रमत्व में अंतर। जहाँ शब्द का क्रम वाक्य रचना की दृष्टि से अनुचित हो वो अक्रमत्व। जैसे विश्व में लीला निरंतर कर रहे वे मानवी, यह मानवी शब्द लीला शब्द का विशेषण है, अतः लीला शब्द के पहले आना चाहिए। ऐसा न होने के कारण अक्रमत्व दोष आ गया। दुष्क्रमत्व दोष वहां माना जाएगा जहां लोक या शास्त्र में प्रसिद्ध क्रम के विरुद्ध वर्णन हो। मुख मयंक को देखकर भिक्षा मानस कंज। कमल सूर्य को देखकर विकसित होता है, चंद्रमा को देखकर नहीं, परंतु इस उदाहरण में उसे चंद्रमा को देख करके विकसित होता हुआ बताया है, अतः ये लोक विरुद्ध होने के कारण दुष्क्रमत्व दोष आ गया है।
तो अक्रमत और दुष्क्रमत दोनों ही दो, दोनों में ही क्रम संबंधी त्रुटि रहती है। अक्रमत्व दोष में तो व्याकरण आदि के अनुसार निश्चित क्रम का उल्लंघन होता है। जैसे मानवीय विशेषण को लीला के बाद रखने से क्रम दूषित हो गया। दुष्क्रमत्व दोष शास्त्र और लोक प्रचलित परंपरा के उल्लंघन के कारण होता है। जैसे कमल सूर्य को देखकर खिलता है, परंतु इसमें चंद्रमा को देख करके खिला बताया है। फिर आता है श्रुति कटुत्व और क्लिष्टत्व दोष में अंतर। जब कविता में ऐसे कठोर वर्णों का प्रयोग हो जो हमारे कानों को बुरा लगे तो वहाँ श्रुति कटुत्व दोष होता है। सामान्यतः जो संयुक्त वर्ण होते हैं, ट वर्ण होते हैं, ये सब श्रुति कटुत्व में ही आते हैं। उदाहरण, कब की इकटक डटी रही टटिया अंगुरिन टारी। यहाँ श्रृंगार रस का प्रसंग चल रहा है और उसमें ट वर्ग में पुरुष वर्णों वाले शब्द कानों को सुखद नहीं लगते और इसीलिए यहाँ श्रुति कटुत्व दोष आ गया है। क्लिष्टत्व दोष वहाँ आ जाता है जहाँ आचार्यत्व या पांडित्य प्रदर्शन में चमत्कार प्रदर्शन करने के लिए कठिन शब्दों का प्रयोग कर दिया जाए। जैसे हेम सुतापति वाहन प्रिय, तुम इसमें रत्ती न फिर। नायिका प्रिय को मूर्ख बताती है, मूर्ख अर्थ प्राप्त करने के लिए बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ा कि हिमालय की पुत्री के पति शिव के वाहन बैल अर्थात मूर्ख। तो इस प्रकार श्रुति कटुत्व दोष तो श्रृंगार आदि के वर्णन में जो कठिन शब्दों का प्रयोग कर दिया जाएगा, या हम क्या कहेंगे, कठिन शब्द नहीं, कर्ण कटु शब्दों का प्रयोग किया जाएगा, वहाँ पर श्रुति कटुत्व और क्लिष्टत्व में जहाँ किसी अर्थ को समझने में बहुत कठिनाई का सामना करना पड़े, ऐसे शब्दों का प्रयोग कर दिया जाए तो वहाँ पर क्लिष्टत्व दोष होता है। विद्यार्थियों, आज हमने काव्य दोषों की चर्चा की। काव्य दोषों को लेकर के हमारी दो व्याख्यान हुए, कक्षा हुई। अब हम अपनी अगली कक्षा में अलंकारों को समझेंगे, अलंकारों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।